अगर आप भी Redmi MI Android स्मार्टफोन यूज करते हो या Redmi MI Android स्मार्टफोन न्यू न्यू मार्केट से पर्चेच करके लिख्या है हो आप अपना पासवर्ड चेंज करने के दवरान या पैटन या पिन किसी कारण बस आपका फोन पासवर्ड पैटन पिन लोक लग गया है जैसा कि देख सकते हो इस फोन में पासवर्ड लोक है आपके फोन में पैटन है या पिन है वो आप भूल चुके हो अपना पासवर्ड पैटन पिन को और आपका Redmi MI Android स्मार्टफोन लोक हो चुका है अनलोक नहीं हो रहा है तब जाकर आपने इस वीडियो को ओपन किया क्योंकि हमने अपना थमनेल में साफ साफ लिखा है किसी भी Redmi MI Android स्मार्टफोन का लोक तोरना सिखें पासवर्ड पैटन पिन तो फ्रेंड स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो पे और स्वागत है आपका फिर से मेरे यूटूब चैनल पे आज की इस वीडियो को आप लोगों न से मिलेगा वह भी विदाओट data loss मिलेगा चाहे वो पासवर्ड हो चाहे वो पैटन हो चाहे वो पिन हो जब फोन लॉक होता है जिसका मुख के कारण आप होते हो या आपका कोई family या आपका कोई family related और वो अपना पासवर्ड पैटन पिन आप जप भूल जाते हो तब जाकर आपका phone इस परकार lock हो जाता है और unlock नहीं होता है इस problem को लेकर इस समस्या को समधान करने के लिए आप अपने phone को लेकर जाते हो service center service center वाले आपसे पैसा लेते हैं आपका समय लेते हैं तब जाकर ये password हो या pattern हो या pin हो remove करते हैं लेकिन आपका एक loss और भी होता है जो आप अपने phone में data रखते हो family photo होग या family audio होग या family video होग या facebook, tutor, whatsapp, instagram अगेरा बगेरा ऐसा बहुत सारा application होता है जो बंदे लोग अपने phone में रखते हैं वो total का total application data service center वाले या repair mobile दुकान दर वाले पैसा समय लेने के बाब जूद भी delete कर देते हैं आपको पता होना चाहिए लेकिन अगर आप चाहते हो friend कि आपका Redmi MI Android smartphone घर बैटे unlock हो जाए बिना पैसा दिये हुए, बिना data loss किये हुए, बिना computer laptop के बिना कोई internet connection के अगर आपके phone में seem नहीं है, data नहीं है, net नहीं है, by-fi नहीं है तो भी आप इस method को follow करके अपना mobile का lock तोर सकते हो friend क्योंकि यह work offline work है तो आए friend मैं बिना time लिये इस interested video को start करता हूँ अगर आप लोग भी मेरे YouTube चैनल पे नहीं हो, तो मेरे YouTube चैनल को subscribe करके विल आइकन प्रेस कर लिजेगा ताकि ऐसा video मैं बनाता रहूँ और वो direct आप लोग के पास पहुंचता रहेगा friend आप लोग कहीं भी रहो अगर आपका phone लोग हो चुका है मेरे चैनल को subscribe करो ना करो आपकी मरजी लेकिन जब आपका phone लोग हो जाना friend तो आप अपना model number के साथ मेरे channel पे comment करना मैं आपका पूरा मदद करूँगा तो आए friend मैं इस video को start करता हूँ सबसे पहले जब आप अपने phone के उपर sweep up करोगे आप देखोगे यहाँ password लोग है pattern होगा pattern सो करेगा pin होगा आप इतना देख सकते हो friend कि आप यहाँ पे जब अपना password डाइल करोगे आपका phone accept नहीं करता है क्योंकि यह wrong password है बार बार try करोगे यहाँ second सो करेगा फिर try करोगे यहाँ minute सो करेगा ऐसे में friend आपका phone धीरे धीरे डेथ होता चला जाएगा अप देखोगे इस phone पर एक नदर डालो और देखो कि यहाँ पे आपको work करने के लिए कोई भी option दिख रहा है क्या यहाँ पे आप कोई भी work नहीं कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे कोई option नहीं है सिर्फ एक option है जो हम देख रहा है और आप भी देख सकते हो सिर्फ और सिर्फ emergency call, zero की नीचे, ऊपर नीचे, दाय बाये, कहीं भी आप देख लो friend आपको सिर्फ और सिर्फ emergency call दिखेगा और कोई option नहीं दिखेगा तो हम इसी emergency call का मदद लेंगे, हम emergency call पे click करेंगे इसी emergency call का मदद लेके हम लोग अपना phone unlock करेंगे तो हम लोग सबसे पहले emergency call पे click करेंगे फ्रेंड ऐसे जब हम लोग emergency call पे click करेंगे तो आप देखोगे फ्रेंड कि आपके सामने एक new dialet का open हुआ है यहाँ पे इस new dialet में फ्रेंड आपको सबसे पहले offline mood activation code का इस्तिमाल करना है offline mood activation code जो code हम आपको दे रहे न फ्रेंड यह code फरवरी मन्त का latest code है और इसी code के मदद से आपका एक नहीं दो नहीं तीन तीन प्रॉफिट होगा सबसे पहला बर्क आप लोग का यह होगा कि आप लोग इस code को सही से देखो सही से देखो ताकि इस code में आप लोग किसी वी तरह का कोई mistake ना कर पाओ अगर यह code तीन प्रॉफिट दे सकता है तो यह code आपको फोन को death भी कर सकता है अगर आप इस code को सही तरीके से यूज करोगे तो आपका तीनों प्रॉफिट आपके सामने प्रकट होगा जो मैं वीडियो की इंड में दिखाऊंगा भी और यह जो code मैं आपको दिया हूँ य आपका email, Gmail break up होगा चाए एक हो चाए हजार हो दूसरा आपके phone में जो भी FRP lock लगा हुआ है वो remove होगा तीसरा आपके phone का जो भी data है family photo, family audio, family video, facebook, twitter, whatsapp, instagram बहुत सारा application लोग रखते हैं अपने phone में वो application total का total इस code के मदद से recover होगा एक भी data आपका delete नहीं होगा तो इस code को delete पे dial करने से working में है क्या यह code नहीं है इस code को working में लाना पड़ता इस code को आपको अपने Redmi, MI, Android स्मार्टफोन में 7 time call करना होगा only 7 time ताकि यह code आपके phone में working करे और active हो जाए 7 time call कैसे करना है friend यह भी आप लोग देख लो जब call पे click करोगे call field का message आगा उसको okay करना है यह हो परकार का mistake मत करना वस यह request आप लोग से अब इस code को जैसे हम हटाएंगे उसी परकार आपको भी हटाना है एक एक करके हटाना है और इस code का नाम भी आप लोग लिख लेना offline mood activation code अब आपके सामने ज़्यादा बड़ा code नहीं होगा friend seven eight sorry seven के बाद double seven होगा triple seven और star और hedge एक बार code मिला लेते हैं friend नाई ठीक है यह जो code हम आपको दिये हैं यह google master unlocking code है जो किसी भी redmi mi android smartphone का lock तोर सकता है चाहे वो password हो चाहे pattern हो चाहे pin हो कोई भी lock हो इस code को आप अपने redmi mi android smartphone में डाइल करो और nine time call कर लो ठीक उसी परकार जिस परकार मैंने पिछले time call को किया nine time only nine time one two three four five six seven eight and then nine nine time call complete हुआ मैं बार बार बता रहा हूं friend इस वीडियो में अगर आप जो code देख रहे हो अगर इस code को आप भी सही सही use करोगे सही परकार से तो आपका भी phone unlock होगा वो भी without data loss होगा यहाँ पे home button है हम home button पे click करेंगे और आप देख सकते हो कि इस phone का password lock था जो कि टूट चुका है मेरे work के नुसार मेरे method के नुसार और इस phone का data भी total का total recover है एक भी data delete नहीं हुआ है अगर आप अभी service center जाते तो आपको पैसा देना परता है समय देना परता और यह data देना परता लेकिन मैंने प पैसा बचाया है समय बचाया डाटा बचाया और आपका phone भी unlock कराया तो I hope friend के मेरे video पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो मेरे YouTube चैनल को subscribe करके black and press कीजिएगा और आपके पास किसी भी company का phone है lock हो चुका है unlock नहीं होड़ा आप मेरे YouTube चैनल पे model number के साथ comment करोगे मैं आ कोड का call complete करेंगे friend अगर कोई problem आता है तो आप मेरे channel पे comment कर सकते हो तब तक के लिए bye bye thanks for watching